हेलो my dear, कैसे हैं आप सब? आप सबका RUWEZ CLASSES में स्वागत है। अगर ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हो तो अफसोस करना बंद कर दो, क्योंकि मेहनत करना तुम्हारी पहचान है। लड़ो, क्योंकि लड़ने से ही तुम्हें कामयाबी मिलेगी। कभी हार मत मानना, क्योंकि हार तो बुजदिल लोग मानते हैं, हिम्मतवर तो डट कर सामना करते हैं। हर रात तुम्हारे लिए तुम्हारे लिए कामयाबी का चुनौती बनता है। सुबह उठ कर के पछताना मत, हर रात मेहनत करो और हर सुबह मुस्कुराते हुए आगे बढ़ो। तो चलो हम लोग नेक्स्ट जो आज जो हम लोग जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न लेके आए हैं वो economics से है, ठीक है। और ये सभी प्रश्न कहाँ हैं? बिहार से। तो चलिए पहले हम लोग अपनी बिहार के सारे प्रश्न के बारे में जानकारी ले लेते हैं, ठीक है। और हाँ, वीडियो को इग्नोर मत करना, क्योंकि ये वीडियो तुम्हारे लिए बहुत काम का है। एक बार पढ़ के देखना बॉस, मजा आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहला प्रश्न क्या दिया हुआ है कि निम्न में कौन बीमारू, कहता है कि निम्न में कौन बीमारू राज्य है, जो कि ये प्रश्न 2019 और 2020 लगातार दो साल पूछा गया, देख लो। तो जवाब में देना, तो कह रहा है कि निम्न में कौन बीमारू राज्य यानी कि बी-, बीमारू राज्य है, यानी इनमें से कौन जो है बीमारू राज्य है, ठीक है। तो कहता है कि बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, या फिर कहता है डी नंबर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो कहना इनमें से कोई नहीं, ठीक है, यानी इसमें बीमारू राज्य नहीं है। फिर उसके बाद फिर क्या कहता है कि <clears throat> बिहार में मानव विकास को कौन सा रूप दिया गया। कहता है बिहार में मानव विकास को कौन सा रूप दिया गया? जन आंदोलन, व्यक्तिगत आंदोलन, सामाजिक आंदोलन, व्यापारिक आंदोलन। तो जवाब में इसका क्या होगा? इनमें से एक मिनट, सॉरी बच्चों, मैंने यहाँ पर तुम्हें जो आंसर जो बताया तो वो गलत था, ठीक है। मैंने यहाँ पर क्या लिखा था कि इनमें से कोई नहीं, नहीं तो गलत यहाँ पर इनमें से सभी, क्योंकि बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा ये सभी के बीमारू राज्य के अंदर आता है, ठीक है। तो मैंने गलत बताया था, उसके लिए यहाँ पर जवाब मैंने लिख दिया इनमें से सभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न कहता है कि बिहार में मानव विकास को कौन सा रूप दिया गया है, ठीक है। तो जन आंदोलन, व्यक्तिगत आंदोलन, सामाजिक आंदोलन, व्यापारिक आंदोलन, ठीक है। तो आपको याद जमा देना जन आंदोलन। चलिए नेक्स्ट प्रश्न क्या दिया हुआ है, जरा ध्यान से देखिएगा। तीन नंबर कहता है किसने, किसने कहा, बड़ा बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से सुनोगे कि किसने कहा बिहार के विकास के बिना, यानी कि यानी कहता है किसने कहा बिहार के विकास के बिना भारत का विकास संभव नहीं है। यानी कि कहने का मतलब कि किसने कहा कि बिहार के विकास के बिना भारत का विकास संभव नहीं है। ये बात किसने कहा? तो जवाब में, और ये 2019 का पूछा गया प्रश्न, जवाब में दिखा है doctor APJ Abdul Kalam Azad, B number में नरेंद्र मोदी या सी नंबर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और सी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो जवाब में इसका होगा एपीजे अब्दुल कलाम आजाद। अब सवाल उठता होगा कि आपसे कभी प्रश्न पूछ सकता है, लेकिन ये बहुत ही खास बात बोला है कि सुनो, ये बहुत ही बात बोला है एपीजे अब्दुल कलाम ने, बहुत अच्छी और बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन लिया है कि अगर भारत अपनी विकास चाहता है, अगर भारत को विकास की ओर जाना है तो संभव है कि पहले बिहार को विकास के लिए मदद करे, आर्थिक स्थिति उनको मदद दे, क्योंकि बिहार को एक माना जाता है कि इसमें कृषि राज्य के रूप में माना जाता है। देखो, इसीलिए तो वो साइंटिस्ट बने, क्योंकि उसने उसको पता था कि बिहार का economics में अगर देखा जाए तो कृषि राज्य में नंबर वन पे बिहार आता है। इसीलिए उसने ये बात कहा कि बिहार के विकास के बिना भारत का विकास संभव नहीं है। ये तो बहुत ही मस्त प्रश्न है। ये ये प्रश्न मेरे एंगल से आप देखेंगे तो ये बहुत ही यानी कि जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वीवीआई इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ठीक है, अब आप सवाल तो सुन, जवाब आपको मिल गया। अब आइए नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न में क्या कहता है, बिहार में किसकी यानी कि प्रधानता है, यानी बिहार में किसकी प्रधानता है? उद्योग, पशुपालन, खनिज, कृषि। देख ये प्रश्न और ये प्रश्न को एक जरा गौर से देखो। एपीजे अब्दुल कलाम ने क्यों कहा ये बात? क्योंकि उसको मालूम है कि कृषि ही भारत के सबसे यानी कि बिहार का सबसे बड़ा रीढ़ की हड्डी है। बिहार राज्य की रीढ़ की हड्डी कृषि है, इसलिए देखो कृषि। इस प्रश्न का जवाब भी कृषि। प्रधानता दिया गया तो इसका मतलब कृषि के लिए, और बिहार को प्रधानता किस बात पे दिया गया? कृषि के लिए। ये ऑब्जेक्टिव में याद रखना अच्छे से। बिहार राज्य में, ठीक है, बिहार राज्य में लोगों की आजीविका का मुख्य आधार है। फिर सवाल वही हुआ कि यहाँ पर कहता है कि बिहार के लोगों का मुख्य जो होता है, इंपॉर्टेंट चीज जो होता है वो क्या है? तो जवाब फिर वही कह रहा है क्या कि उद्योग, कृषि, लघु यानी कि लघु एवं कुटीर उद्योग एवं डी इनमें से सभी। जवाब में कृषि, क्योंकि बिहार के लोग सबसे ज्यादा कृषि पर ही आधारित हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार की जनसंख्या 2011 की जनगणना के अनुसार कितनी थी? यानी कहता है कि बिहार की जनसंख्या 2011 की जो जनगणना के अनुसार कितनी थी? तो जवाब में आपका ए नंबर में दिया हुआ है दस करोड़ पच्चीस लाख चार हजार दो सौ अस्सी, या बी नंबर दस करोड़ दस लाख पंद्रह सौ यानी कि पंद्रह हजार छह सौ सैंतीस, या फिर सी नंबर दस करोड़ अड़तीस लाख चार सौ चार हजार छह सौ सैंतीस, डी नंबर दस करोड़ पच्चीस लाख चार हजार छह सौ। तो जवाब इसका सी नंबर होगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सात की ओर चलते हैं। क्या कहता है, जरा ध्यान से सुनिएगा प्रश्न कि बिहार के बिहार के विकास में एक बहुत बड़ी बाधा है। देख, बिहार विकास में बाधा वाली बात बोला है ना, तो देखोगे तुरंत ही तो आपको आंसर समझ में आ जाए कि वो आंसर क्या है। अकाल, ये तो प्रकृति का देन है। अगर अकाल आएगा तो सिर्फ बिहार में ही क्यों आएगा, आने से पूरे पूरे वर्ल्ड में आएगा, लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ अकाल वाली बात नहीं है। और दूसरा है क्या, बाढ़, तीसरा है सुखाड़, और डी नंबर में दिया इनमें से कोई नहीं। ए में अकाल, बी में बाढ़, सी में सुखाड़ और डी में इनमें से कोई नहीं। जवाब होगा बिहार में बाढ़ ही सबसे बड़ी समस्या है, इसका जवाब बाढ़ ही होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, बिहार राज्य है 2021 में पूछा गया, बड़ा गजब का प्रश्न है। आप इस टाइप के प्रश्न को पीछे दो बार रिमाइंड कर लिए, एक बार एपीजे अब्दुल कलाम कहा, फिर प्रधानता कहा, फिर के, उसके बाद बिहार के लोगों के मुख्य जो है यानी व्यवसाय क्या है, यानी कारोबार क्या है, तो देखो सब घूम फिर के कृषि पे ही डिपेंड है। देख लीजिए, तो उद्योग प्रधान देश यानी उद्योग प्रधान, क्या उद्योग के मामले में, फैक्ट्री के मामले में बिहार राज्य जो है फेमस है? नहीं। पशुपालन के मामले में नहीं। खनिज के मामले में नहीं। तो किसके मामले में? कृषि प्रधान, कृषि प्रधान राज्य है। एपीजे अब्दुल कलाम ने इशारा इसी पे दिया है कि अगर भारत अपनी विकास चाहता है तो बिहार के कृषि, तो बिहार का पहले विकास करो, क्योंकि बिहार के विकास से ही अन्य राज्यों की विकास होगी, क्योंकि कृषि प्रधान है हमारा बिहार राज्य। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्न में कौन पिछड़ा राज्य है? क्या कहता है, निम्न में कौन पिछड़ा राज्य है? 2015 में पूछा गया और 2021 में ये प्रश्न पूछा गया। तो कहता है क्या पंजाब? नहीं भाई, यहाँ खेती अच्छी होती है। हरियाणा? नहीं, यहाँ भी अच्छी होती है। महाराष्ट्र? यहाँ भी अच्छी मतलब जो है कारोबार कारोबार चलती है। देख लो, इशारे में देख लो, बिहार। जानते हो बिहार क्यों पिछड़े हैं? क्योंकि बिहार के बच्चों का economics कोई भी पेपर, हर बच्चे पेपर सिर्फ पास करने के लिए देता है। उसे फर्क नहीं पड़ता है कि बिहार कैसे डेवलप करेगा, उसे सिर्फ फर्क पड़ता है हम एग्जाम में पास कैसे कर जाएं। उसे पास की चिंता लगी हुई है, वो सोचता है कि हम पास कर जाए भैया किसी तरह से। भैया पास करने के चक्कर में ना आपका जनरेशन भी आपका पास के ही चक्कर में रहेगा, कभी देश की विकास के बारे में नहीं सोचेगा। और इस तरह से पास पास में ना जाने कितने पास हो गए। ठीक है, इसलिए पास के लिए पढ़ाई मत करो, देश की विकास के लिए भी पढ़ो, आने वाले पीढ़ियों के लिए भी पढ़ो, ताकि आने वाले पीढ़ी को कम से कम अपने राज्य संभालने का मौका भी मिले। और गर्व से कह पाएगा, जब अगर भारत से कहीं, भारत के किसी भी राज्य के अंदर रहेगा तो कहेगा अपना बिहार महान है। लेकिन जिस तरह से बच्चा आज के डेट में पढ़ना शुरू किया, हमें तो सिर्फ पास से मतलब है, तो ले पास कर, और इस पास से तू जिंदगी भर पासे पास रह जाएगा। तो बेहतर होगा कि अपने बिहार के नॉलेज, मैं बार बार कहता हूं, चाहे हिस्ट्री हो, जो भी ज्योग्राफी हो, सिविक्स हो, economics हो, सोशल साइंस पेपर में चारों किताब से, चाहे वो चारों किताबों से जो प्रश्न बिहार का हो, बाबू पहले उसे याद कर लिया करो, वरना एग्जाम के टाइम नागिन डांस करने के लिए तैयार रह जाओगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न आगे की ओर चलते हैं। कृषि जनित उद्योग के विकास से किस राज्य का विकास किया जा सकता है? जबरदस्त क्वेश्चन है, देख लो, फिर बिहार, फिर बिहार, पंजाब, केरल, पश्चिम बंगाल, यानी कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं बिहार से जुड़ी जितनी भी बातें आती है, हर जगह कृषि, हर जगह कृषि। इसीलिए एपीजे अब्दुल कलाम आजाद ने तो इशारा दिया कि बिहार का विकास करो, सारे राज्य का विकास हो जाएगा, क्योंकि बिहार में अनाज मिलता है भैया, अनाज खाने को, अनाज। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। तो जवाब इसका बिहार होगा। बिहार में कुल घरेलू उत्पाद कितना प्रतिशत है? यानी कि कुल घरेलू उत्पाद जो होता है, यानी कि जो घर का जो होता है वो कितना है? तो आठ पॉइंट आठ दशमलव जीरो थ्री प्रतिशत, यानी थ्री प्रतिशत, ठीक है, या नाइन दशमलव जीरो थ्री प्रतिशत, या सी नंबर ग्यारह दशमलव जीरो थ्री प्रतिशत, या दस यानी कि दस दशमलव जीरो तीन प्रतिशत। जवाब होगा ग्यारह दशमलव जीरो तीन प्रतिशत। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या दिया हुआ है कि बिहार की प्रति व्यक्ति आय देश भर में, ठीक है, यानी कि बिहार के प्रति व्यक्ति जो होता है उनके देश भर में कितनी, मतलब जो आय का है, कितनी आय है उनका, तो कहता है क्या उनकी आय क्या देश भर में कितने है, तो न्यूनतम, औसतम से अधिक, या अधिकतम, या इनमें से कोई नहीं, तो न्यूनतम कम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न में क्या दिया हुआ है, जरा ध्यान से देखिएगा। बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? देखो जिले की बात आया है, तो बिहार की बात नहीं कर रहा है कि बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। ए नंबर में पटना, बी नंबर में गया, सी नंबर में शिवहर यानी शिवहर, और डी नंबर में दिया है नालंदा। और देख लो ये प्रश्न 2014 और 2018 दो बार पूछ लिया है। जवाब में पटना, क्योंकि पटना ही एक ऐसा जगह है जहां के लोग ज्यादा बिहार के अंदर विकसित करता है, कारोबार में आगे है।
बिहार में किस प्रति, कहता है बिहार में कम प्रति व्यक्ति आय वाला जिला, जिसमें कम कमाता हो प्रति व्यक्ति, जो बहुत ही कम कमाता हो, कम होता हो, वो जिला कौन सा है बिहार के अंदर? तो देखो वैशाली, शिवहर, सारण, पटना, जवाब में होगा शिवहर, यही सबसे कम कमाता है, ठीक है। अगर तुम लोग जरा सा मन लगा के पढ़ लो तो शायद कामयाबी तुम लोगों का कदम चूमेगा, ठीक है। तो हम लोग मिलेंगे। तो सबसे पहले आप लोग मेरी वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो और कमेंट करना मत भूलना, ठीक है। तो चलिए हम लोग पहले जो इसका जो है स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इस पेज का पहले प्रश्न का ले लीजिए, एक और दो का प्रश्न ले लीजिए पहले, ठीक है। चलिए उसके बाद तीन और चार और पांच का आप ले लीजिए, ठीक है। चलिए छह का भी ले लीजिए। चलिए नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं। चलिए आप सातवां प्रश्न का भी ले लीजिए। चलिए आठवां प्रश्न का भी ले लीजिए, ठीक है। सॉरी, आठवां प्रश्न हो गया। चलिए नौ, दस, ग्यारह ले लीजिए और आगे बारह से इधर ले लीजिए, बारह, तेरह, चौदह, बारह, तेरह, चौदह, ठीक है। फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।